हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आज के न्यूज़ अपडेट में। सबसे पहले डिस्क्लेमर, हम आपको कोई भी फाइनेंशियल एडवाइस नहीं दे रहे हैं। क्रिप्टो में इन्वेस्टमेंट आपको अपनी एनालिसिस और रिस्क एनालिसिस के बाद ही करना है। प्रॉफिट और लॉस आपका अपना है और मार्केट रिस्की है, तो अच्छे से समझिए, उसके बाद ही अपनी मनी इन्वेस्ट करिए। तो चलिए चलते हैं न्यूज़ अपडेट की तरफ। तो सबसे पहली न्यूज़ यहाँ पर एक बार फिर से रिलेट है यहाँ पर एफटीएक्स के साथ ही। तो प्लेड एक फाइनेंशियल कंपनी है, फिनटेक कंपनी है जो फाइनेंशियल सर्विसेज प्रोवाइड करती है, जो कि यूजर्स का जो बैंक है या उनकी जो क्रेडिट या डेबिट कार्ड की जो डिटेल्स हैं उनको दूसरी एप्लीकेशंस को प्रोवाइड करवाती हैं, सो that कि वो ट्रांजैक्शंस कर सकें उनके बैंकिंग के जो भी उनकी बैंकिंग के ट्रांजैक्शंस हैं वो कर सके कोई भी थर्ड पार्टी ऐप। तो ये यहाँ पर एफटीएक्स के साथ प्लेड जो थी वो कनेक्टेड थी। तो एफटीएक्स जो था वो डायरेक्टली प्लेड के थ्रू किसी भी यूज़र के अकाउंट में ट्रांजैक्शन कर सकते थे, वहाँ से पैसे निकाल सकते थे। तो अभी यहाँ पर ये जो फियास्को जो इतना चल गया है एफटीएक्स के ऊपर, इतना जो हो चुका है, इतना बड़ा जो कांड हो चुका है एफटीएक्स का, तो इसके चलते प्लेड ने यहाँ पर F T X dot U S जो थी उसकी सारी सर्विसेज जो हैं उनको सस्पेंड कर दिया है, उनका एक्सेस सस्पेंड कर दिया है, सो that कि वो किसी भी यूज़र के अकाउंट से अब पैसे या कोई भी ट्रांजैक्शन ना कर पाएँ। तो ये एक तरीके से जो कस्टमर्स हैं उनको सेफ गार्ड करने के लिए किया गया है। अगली न्यूज़ यहाँ पर बाइनेंस के जो सीईओ हैं सीजी, उन्होंने यहाँ पर बोला है एफटीएक्स के क्रैश के ऊपर कि भाई इसकी वजह से हम कुछ साल जो हैं वो पीछे चले गए हैं अपनी क्रिप्टो की अडॉप्शन को लेकर। क्रिप्टो जहां पर होनी चाहिए थी उससे अब कुछ साल पीछे चली गई है, क्योंकि ये एक बहुत बड़ा सेटबैक है क्रिप्टो की इंडस्ट्री के लिए, ब्लॉकचेन की टेक्नोलॉजी के लिए। अगली न्यूज़ की यहाँ पर बात करें तो टीथर ने ब्लैक लिस्ट किए हैं इकतीस पॉइंट चार मिलियन डॉलर यूएसडीटी, जो कि एफटीएक्स के हैक से यहाँ पर लिए गए थे। तो अगर आपको पता हो तो एफटीएक्स के हैक की यहाँ पर न्यूज़ चल रही थी कि एफटीएक्स जो था वो हैक भी हो चुका है और उससे काफ़ी जो यूज़र्स के जो फंड थे वो यहाँ पर गायब भी हुए। तो उन्हीं फंड्स में से हिस्सा जो था वो ये इकतीस पॉइंट चार जो मिलियन डॉलर थे वो भी थे। तो जो टीथर है उन्होंने यहाँ पर उनको ब्लैक लिस्ट कर दिया है और यहाँ पर आप कह सकते हैं कि फ्रीज कर दिया है। तो एक अच्छी चीज़ यहाँ पर जो है वो टीथर की तरफ से हुई है। और इसी के ऊपर मस्क जो है उन्होंने भी यहाँ पर ट्वीट किया था और उन्होंने अपनी ट्वीट में बोला था कि एफटीएक्स का जो मेल्टडाउन, जो भी रैनसैक हो रहा है वो ट्विटर के ऊपर ट्रैक किया जा रहा है रियल टाइम। और उसी के साथ उन्होंने यहाँ पर एक और ट्वीट किया जहां पर आप देख सकते हैं कि जो एफटीएक्स के जो सीईओ हैं उनकी यहाँ पर एक बड़ी फोटोग्राफ यहाँ पर लगाई गई है और ऊपर यहाँ पर पॉर्नहब का लोगो जो है उसको काट कर लगाया गया है और नीचे जो लिखा है कि man fucks five million people at once. तो यहाँ पर पाँच मिलियन लोगों के, पचास लाख लोगों के जो पैसे थे वो डूबे हैं FTX के डूबने की वजह से। अगली न्यूज़ की यहाँ पर बात करें तो बिटफिनेक्स जो एक एक्सचेंज है, एक और क्रिप्टो एक्सचेंज है, उसके जो सीटीओ है उन्होंने रिलीज़ किए हैं प्रूफ ऑफ रिजर्व कि भाई उनके पास फंड पड़े हुए हैं। ये उनको करना पड़ा क्योंकि FTX का जो यहाँ पर बैंक्रप्सी हुआ है उसके चलते यहाँ पर लोग जो हैं वो किसी भी और एक्सचेंज के ऊपर भरोसा नहीं कर पा रहे हैं। तो इसकी वजह से बिटफिनेक्स के जो सीटीओ हैं उन्होंने रिलीज़ की है अपनी सारी डिटेल्स कि हमारे पास इतने फंड्स पड़े हैं और हम यहाँ पर स्टेबल तरीके से काम कर रहे हैं। अगली न्यूज़ की यहाँ पर बात करें तो इलॉन मस्क ने यहाँ पर अपने ट्विटर स्टाफ को बोला है कि जो इकोनॉमिक पिक्चर है ट्विटर की वो आगे आने वाले फ्यूचर में ज़्यादा जो साफ है वो नहीं दिख रही है, वो डायर सिचुएशन दिख रही है कि बहुत ही बुरे हाल, खस्ता हाल वाली सिचुएशन दिख रही है उनके अकॉर्डिंगली। तो उन्होंने कहा है कि बैंक्रप्सी जो है वो भी एक पॉसिबिलिटी हो सकती है जितने बुरे हाल अभी एट प्रेजेंट ट्विटर के चल रहे हैं। तो उन्होंने कहा है कि भाई जो प्लान आउट हम कर रहे हैं, जो एक सब्सक्रिप्शन वाला जो सिनेरियो हम लेकर आना चाहते हैं, तो उससे जो रेवेन्यू आएगा उससे हम कुछ हद हद तक कह सकते हैं कि ट्विटर जो है वो आगे आने वाले इकोनॉमिक डाउनटर्न से बच सकता है। तो इसी वजह से यहाँ पर वो सजेस्ट कर रहे हैं कि ट्विटर जो है उसको सब्सक्रिप्शन बेस्ड कर दिया जाए सो that कि कुछ जो रेवेन्यू है वो आना शुरू हो। वहीं अगर रशिया की बात करें तो रशिया जो अपना डिजिटल रूबल है उसको अब इंटीग्रेट करने जा रहा है बैंकिंग एप्लीकेशन के साथ। तो यहाँ पर इसका टेस्ट जो है वो करने जा रहे हैं, वो डिजिटल रूबल को बैंकिंग ऐप में प्रोवाइड करवाने जा रहे हैं सो that कि लोग जो हैं वो डिजिटल रूबल के थ्रू अपनी ट्रांजैक्शंस कर सकें। और यहाँ पर कुछ एक कस्टमर्स जो हैं या ये कहें कि कुछ एक सिटीजन जो रशियन सिटीजन है उनको भी यहाँ पर इस टेस्टिंग में जो है वो इंक्लूड किया जाएगा सो that कि एक्चुअल रियल टाइम सिनेरियो की जो टेस्टिंग है वो हो सके डिजिटल रूबल की बैंकिंग ऐप्स के ऊपर। अगली न्यूज़ की बात करें तो ब्रसेल जो यूरोपियन कमीशन है यहाँ पर वो बात कर रहे हैं कि ईयू जो है उसके ऊपर एक स्टैंडर्डाइज एक सिंगल क्रिप्टो टैक्स लगाया जाए सो that कि सारी कंट्रीज के लिए यहाँ पर एक वो सिंगल क्रिप्टो टैक्स हो जो भी लगाना है। अभी एट प्रेजेंट क्या है, हर कंट्री का अपना अलग एक क्रिप्टो टैक्स का फ्रेमवर्क है, लेकिन अब ईयू यहाँ पर कह रहा है कि भाई एक ही स्टैंडर्डाइज टैक्स जो है वो सारी की सारी जितनी भी ज्यूरिसडिक्शंस जो आती हैं, पूरी सत्ताईस जो ज्यूरिसडिक्शंस आती हैं यहाँ पर ईयू के अंदर, तो उन सभी में ही एक सिंगल टैक्स लगा हो क्रिप्टो के ऊपर। तो ऐसा यहाँ पर वो प्लान आउट कर रहे हैं, ऐसा वो करने की बात यहाँ पर कर रहे हैं। वहीं अगर अगली न्यूज़ की यहाँ पर बात करें तो बिगेस्ट मूवर्स में डॉज कॉइन आता है। डॉज कॉइन ट्विटर जो इलॉन मस्क ने एक ट्वीट किया था, उन्होंने अपना जो कमेंट किया था मीम कॉइन के ऊपर, तो उसके चलते यहाँ पर डॉज कॉइन में एक भारी उछाल जो है वो देखने को मिला। उसने अपना जो एक रेजिस्टेंस जो थी point zero zero eight nine की उसको ब्रेक किया और उसके ऊपर यहाँ पर एट प्रेजेंट भी वो चल रहा है। और अगर वहीं अगर बात करें उसकी उछाल की तो उछाल तो काफ़ी ऊंचा मारा था, लेकिन उसके बाद फिर से एक करेक्शन देखने को मिली। लेकिन अभी भी यहाँ पर वो अपने उस लेवल जो कि यहाँ पर point zero zero point zero eight nine के जो वैल्यू जो थी उसके ऊपर उसको चलना था, वो रेजिस्टेंस था उसका, तो उसको ब्रेक करके अभी भी वो पॉइंट ज़ीरो नाइन के आसपास जो है वो चल रहा है। तो यहाँ पर सबसे बड़ा जो उछाल है वो देखने को मिला है यहाँ पर डॉज कॉइन के अंदर। और वहीं अगर गिरावट की बात करी जाए तो सोल कॉइन ऐसा है जिसने यहाँ पर अभी भी कॉन्टिन्यूसली उसमें गिरावट जो है वो देखने को मिल रही है। तो FTX की वजह से यहाँ पर जो एक बढ़िया कॉइन था सोल कॉइन, जो काफ़ी एक स्ट्रॉन्ग जो अपना जो एक तरीके से आप कह सकते हैं कि जिसके बेसिक्स यहाँ पर स्ट्रॉन्ग थे, लेकिन उसके बावजूद यहाँ पर उसको भारी जो गिरावट है वो देखने को मिल रही है। तो फ्रेंड्स, ये थी आज की न्यूज़ अपडेट, कैसी लगी ज़रूर बताइएगा। चैनल भी सब्सक्राइब करिए और बेल नोटिफिकेशन का आइकन ज़रूर दबाइए और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक एंड शेयर ज़रूर करें। मिलेंगे आपसे अगले अपडेट में, तब तक के लिए thank you very much.